हेलो गाइस, ऑल स्टूडेंट, आप लोगों का बड़ा सहयोग मिल रहा है। यदि ऐसे ही सहयोग मिलता रहा तो जो मिशन बन रहा है वो मिशन कामयाब होगा। अपनी शिक्षा का मिशन अच्छे से अच्छा पढ़ाया जा सके। और धीरे धीरे आप लोगों का साथ ही, आप लोगों का सहयोग ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लोगों को जागरूक करना हमें नई ऊर्जा देता है। मैं कुछ नया करता हूँ। अगर आप लोग सहयोग करते रहेंगे तो ज़रूर कुछ धीरे धीरे ही सही करके कुछ अच्छा हुआ है। एकदम कोई भी चीज़ अच्छी नहीं हो सकती है। तो धीरे धीरे सुधार किया जा रहा है और हम ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे और आपका सहयोग और प्यार मिलता रहा तो ज़रूर जो है हम सक्सेस होंगे आगे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो सॉल्यूशन का था वो तो पूरा कंप्लीट हो चुका है, केवल अब बचा है उसके सूत्र। तो हमने सोचा कि एक ही जगह सूत्र लिखा दिए जाए और बच्चे बार बार उस वीडियो को देख देख कर याद कर लेंगे। तो इसलिए जो है यह ऐसा लेसन है जिस लेसन से तीन से चार नंबर का, तीन नंबर से कम नहीं, तीन या चार नंबर का, और कभी-कभी पाँच पाँच छः छः नंबर का आ जाता है। न्यूमेरिकल ही, आंकिक प्रश्न सब नहीं लगा पाते हैं। जिन्हें सूत्र पता है, मेथड पता है, सूत्र किताबों में लिखे लेकिन वो मॉडिफाइड नहीं करके लिखे हैं, और मॉडिफाइड सूत्र ही आंसर ला पाते हैं। बाकी किताबी अगर सूत्र देखें तो किताबी सूत्र आप याद कर लेंगे, अगर डायरेक्ट आपको आता है तब आप लिख सकते हैं। लेकिन हमने आपको मॉडिफाइड करके बताया है, सूत्र याद है तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन लगेगा। और न्यूमेरिकल बड़ा ही अच्छे होते हैं, विधिवत सही लगा है पूरा नंबर। तो इसलिए जो है हमने सोचा है थोड़ी मेहनत की जाए और जितने भी सूत्र हैं उनको एक जगह कर दिया जाए, जिससे हमारे बच्चों को सभी को आराम मिल जाए। तो सॉल्यूशन का अब हम देखते हैं, सॉल्यूशन का आंकिक प्रश्न के लिए सूत्र परमाणु परमाणु भार, जैसे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, इसका एक, एक होता है परमाणु भार। ये बहुत ज़रूरी है याद करना, ये याद है तभी ये सब न्यूमेरिकल लग पाएंगे। ये याद तुम समझ लो चार पाँच नंबर पक्के हैं। हाइड्रोजन का एक, कार्बन का बारह, नाइट्रोजन का चौदह, ऑक्सीजन का सोलह, सोडियम का तेईस, मैग्नीशियम का चौबीस, एल्यूमिनियम का सत्ताईस, सिलिकॉन का अट्ठाईस, फास्फोरस का इकतीस, सल्फर का बत्तीस, क्लोरीन का पैंतीस पॉइंट पाँच।
पैंतीस पॉइंट पाँच, पोटेशियम का उनतालीस, कैल्शियम का चालीस, कॉपर का तिरसठ पॉइंट पाँच, तिरसठ पॉइंट पाँच और ब्रोमीन का अस्सी, आयोडीन का एक सौ सत्ताईस, हाइड्रोजन का एक, कार्बन का बारह, नाइट्रोजन का चौदह, ऑक्सीजन का सोलह, सोडियम का तेईस, मैग्नीशियम का चौबीस, एल्यूमिनियम का सत्ताईस और सिलिकॉन का अट्ठाईस, फास्फोरस का इकतीस, सल्फर का बत्तीस और क्लोरीन का पैंतीस पॉइंट पाँच और पोटेशियम का उनतालीस, कैल्शियम का चालीस और कॉपर का तिरसठ पॉइंट पाँच और ब्रोमीन का अस्सी, आयोडीन का एक सौ सत्ताईस। बस इतने परमाणु भार याद रखना है। सूत्र क्या है? सूत्र हम देखेंगे। सूत्र है मोलरता। मोलरता को कहाँ से प्रदर्शित करते हैं? यम से। यम ज्ञात करने के लिए सूत्र होता है विलय का भार बटे विलय का अणुभार बराबर कैपिटल यम इंटू विलायक इन एम एल बटे एक हजार। विलय का भार बटे विलय का अणुभार बराबर विलायक, मोलरता विलायक में ही एम एल में देखी जाती है तो विलायक इन एम एल मिलीलीटर में बटे एक हजार। मोललता किसमें? किलोग्राम में देखी जाती है तो विलय का भार मोललता को काहे से प्रदर्शित करते हैं? स्मॉल एम से। विलय का भार बटे विलय का अणुभार बराबर स्मॉल एम इंटू विलायक इन ग्राम बटे एक हजार। यानी वहाँ पर मोलरता को कैपिटल एम से, मोललता को स्मॉल एम से। वहाँ पर विलायक इन एम एल, मोलरता लीटर में देखी जाती है और ये किलोग्राम में देखी जाती है, तो विलायक इन ग्राम बटे एक हजार यही किलोग्राम बन जाता है। नॉर्मलता बराबर सूत्र होता है एन बराबर, <clears throat> सूत्र होता है एन बराबर M into N F. N क्या है? नॉर्मलता। यम क्या है? मोलरता। मोलरता ज्ञात करने के लिए सूत्र तुमको पता है, गुणे N F factor. N F factor हमने बताया था एच सी एल के लिए एक, एच देखते हैं या ओ एच देखते हैं, जब एच ओ एच ना हो तो इस ब्लॉक का एलिमेंट देख लेते हैं। H two S O four के लिए दो <coughs> और H three P O four के लिए तीन, ऐसे ही। फिर परासरण दाब के सूत्र। परासरण दाब के सूत्र क्या है? परासरण दाब को हम प्रदर्शित करते हैं काहे से? पाई से। पाई से भी प्रदर्शित करते हैं, पी से भी प्रदर्शित करते हैं। एनसीईआरटी में पाई है इसलिए हमने पाई लिखा है। पाई बराबर सी आर टी। दूसरा सूत्र होता है पाई बराबर सी की जगह पर एन बटे वी आर टी. वी ये इधर आ जाता है तब क्या बन बन जाता है? पाई वी बराबर N R T. Pi V बराबर एन आर टी। और फिर एन बराबर सूत्र होता है डब्लू बटे एम, तो जहाँ एन है वहाँ पर डब्लू बटे एम रख देंगे, तो पाई वी बराबर डब्लू बटे एम आर टी। पाई क्या है? परासरण दाब है।
सी क्या है? सांद्रता है। सांद्रता ही मोलरता होती है। आर का मान होता है zero point zero eight two, zero point zero eight two. ये पॉइंट लगा है, ये याद रखें बहुत छोटा है। ये गैस नियतांक बोला जाता है। टी क्या है? ताप। टी क्या है? ताप, टेम्परेचर। जितना डिग्री सेल्सियस हो उसको दो सौ तिहत्तर जोड़ लेना, क्योंकि मुझे चाहिए किसमें? कैल्विन में ताप। फिर एन क्या है? मोल है। डब्लू क्या है? स्मॉल, ये विलय का भार है, स्मॉल एम है विलय का अणुभार। अच्छा, वी क्या है? वी आयतन है। वी क्या है? आयतन है। और आयतन किसमें चाहिए? लीटर में। किसमें? लीटर, इन लीटर, लीटर में हमको आयतन चाहिए, लीटर। अगर लीटर में नहीं है तो उसे एक हजार से भाग दे देंगे। फिर इसके बाद में है वाष्प दाब पर राउल्ट का नियम। वाष्प दाब पर राउल्ट का नियम का सूत्र होता है P naught minus P S upon P naught बराबर small W upon small M into capital M बटे capital W. P naught minus P S upon P naught बराबर स्मॉल डब्लू बटे स्मॉल एम गुणे कैपिटल एम बटे कैपिटल डब्लू। पी नॉट है विलायक का वाष्प दाब, पी एस क्या है? विलयन का वाष्प दाब, पी एस सॉल्यूशन का वाष्प दाब, और स्मॉल डब्लू विलय का भार और स्मॉल एम विलय का अणुभार। कैपिटल एम जो होता है विलायक का अणुभार होता है, विलायक का अणुभार कैपिटल एम, और कैपिटल डब्लू होता है विलायक का भार, विलायक का भार। छः, क्वथनांक उन्नयन और वैद्युत अनपघट्य के विलयन की मोललता में संबंध। क्वथनांक उन्नयन यानी delta T B, elevation of boiling point and वैद्युत अनपघट्य के विलयन की मोललता में संबंध। तो डेल्टा टी बी बराबर के बी इंटू स्मॉल एम, जहाँ डेल्टा टी बी क्वथनांक में उन्नयन है, के बी क्या है? मोलल उन्नयन स्थिरांक है। के बी जल के लिए कितना होता है? जीरो पॉइंट पाँच दो डिग्री सेल्सियस मोलल इनवर्स, और स्मॉल एम क्या है? मोललता। फिर क्वथनांक उन्नयन से अणुभार की गणना, क्वथनांक उन्नयन से अणुभार की गणना, इसके लिए सूत्र होता है स्मॉल एम बराबर एक हजार के बी इंटू स्मॉल डब्ल्यू बटे delta T B into capital W. M बराबर एक हजार के बी इंटू स्मॉल डब्ल्यू बटे delta T B into capital W. ये क्वथनांक उन्नयन से अणुभार की गणना करने। यम क्या है? विलय का अणुभार। स्मॉल डब्ल्यू क्या है? छोटे छोटे हैं तो तीन तीन अक्षर वाले शब्द।
तो विलय का भार, स्मॉल एम विलय का अणुभार, यम का मतलब होता है मोलर मास, विलय का मोलर मास, और स्मॉल डब्ल्यू क्या है? विलय का भार, वेट। कैपिटल डब्ल्यू क्या है? विलायक का भार, बड़ा है। और कैपिटल डेल्टा टी बी क्या है? क्वथनांक में उन्नयन। और के बी क्या होता है? जीरो पॉइंट पाँच दो degree Celsius molal inverse, water के लिए है ये, अगर विलायक वाटर है तो। हिमांक का अवनमन डेल्टा टी एफ बराबर टी नॉट माइनस टी। हिमांक का अवनमन होता है delta T F, difference of temperature of freezing point, T naught minus T, जहां टी नॉट क्या है? विलायक का ताप। टी नॉट क्या है? विलायक का ताप। टी क्या है? विलयन का ताप। तो टी नॉट विलायक का ताप, टी है विलयन का ताप। हिमांक अवनमन तथा मोललता में संबंध, नवा सूत्र है। हिमांक अवनमन तथा मोललता में संबंध, डेल्टा टी एफ बराबर के एफ इंटू स्मॉल एम। तो डेल्टा टी एफ क्या है? हिमांक में अवनमन। के एफ क्या है? मोलल अवनमन स्थिरांक। यम क्या है? मोललता है। के एफ वाटर के लिए होता है 1.86 डिग्री सेल्सियस मोलल इनवर्स। फिर इसके बाद है हिमांक अवनमन से अणुभार की गणना का सूत्र, यानी हिमांक अवनमन से अणुभार की गणना का सूत्र होता है यम बराबर एक हजार K F into small W बटे delta T F into capital W. अभी हमने सूत्र बताया था क्वथनांक उन्नयन से अणुभार की गणना, क्वथनांक उन्नयन से अणुभार की गणना, उसमें उसमें अंतर क्या है? ये हिमांक अवनमन से अणुभार की गणना है, उसमें था यम बराबर यम बराबर एक हजार एक हजार, यहाँ पर के बी था क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट था तभी के बी था, हिमांक है फ्रीजिंग पॉइंट है इसीलिए के एफ है, स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू बटे डेल्टा टी एफ है, यहाँ पर डेल्टा टी बी, यहाँ पर difference of temperature of freezing point, यहाँ पर difference of temperature of boiling point, यहाँ पर कैपिटल डब्ल्यू, यहाँ पर भी कैपिटल डब्ल्यू, केवल अंतर हुआ है तो के एफ यहाँ पर के बी, यहाँ पर डेल्टा टी एफ, यहाँ पर डेल्टा टी बी, बस इतना अंतर हुआ है। फिर ग्यारह सूत्र है वाष्पशील द्रवों के द्विआंगी विलयन। द्विआंगी विलयन का मतलब बाइनरी सॉल्यूशन, द्विअंगी विलयन और राउल्ट का नियम से कुल वाष्प दाब, तो पी टोटल बराबर X A P naught A plus X B P naught B.
पी टोटल बराबर X A P naught A plus X B P naught B. तो ये क्या पी, जहाँ पी टी क्या है, विलयन का कुल वाष्प दाब, एक्स ए है, एक्स ए है विल, ए विलयन का मोल प्रभाज, पी नॉट ए है ए विलयन का वाष्प दाब, एक्स बी क्या है बी विलयन का मोल प्रभाज, पी नॉट बी क्या है बी विलयन का वाष्प दाब। ये सब याद रखेंगे। हेनरी का नियम, हेनरी का नियम क्या था? हेनरी के नियम में P बराबर सूत्र होता है के एच इंटू एक्स। पी क्या है प्रेशर, के एच क्या है हेनरी नियतांक, एक्स क्या है विलय का मोल प्रभाज। फिर दूसरा सूत्र होता है सॉल्युबिलिटी पर क्या होता है, तो यस बराबर के एच इंटू पी। एस क्या है विलयता, जिसे सॉल्युबिलिटी कहते हैं, के एच क्या है हेनरी नियतांक, और पी क्या है वाष्प दाब। अच्छा गाइस, सभी लोगों को ये सूत्र तैयार होने चाहिए। प्लस आज मैं आपको थोड़ा होमवर्क दूंगा जो मैं कल क्वेश्चन आपको कराऊंगा। नेक्स्ट वीडियो जब डाली जाएगी तब आप लोग, तब तक हम क्वेश्चन आपको दे देंगे। आप क्वेश्चन को नोट कर लेना और क्वेश्चनों को देखना कि कितने लग जाते हैं, और नहीं लगेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको ज़रूर क्वेश्चन, क्वेश्चन लगवाएंगे। सभी क्वेश्चन संभवतः बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, जितने भी न्यूमेरिकल एनसीईआरटी के हैं उन पर एनसीईआरटी लिखा होगा, जो आए हैं उन पर वो लिखा होगा, और जो इसमें वही क्वेश्चन कलेक्ट किए गए हैं, आए होंगे वो नहीं लिखा होगा, लेकिन एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन होंगे वो लिखा है। जितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं वो सब आपको अभी दिखाई देते हैं। आप एक बार अपने आप प्रैक्टिस करना, फिर हम आपको बताएंगे। देखना ये क्वेश्चन है, आप यहाँ पर वीडियो रोक लेंगे, क्वेश्चन को देख लेंगे। ये क्वेश्चन है, ये सब एनसीईआरटी के क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के ये सब आए हुए क्वेश्चन हैं जितने भी हैं, इन्हें सब अपने आप करेंगे। जितने आए हुए क्वेश्चन हैं वो सब हैं। ये, ये क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो नीचे वाला है बेंजीन के विलयन में है। ये वाला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ा टेढ़ा क्वेश्चन है ये, लेकिन हमने लगा दिया है, ठीक है, देख लेना, फिर भी हम इसको लगाएंगे। अच्छा, सभी लोगों को जो है इतना ये होमवर्क है, खूब अपने आप लगा कर ट्राई करना। फिर जो है कल हम वीडियो बनाएंगे, जो उस वीडियो में आप लोग जो है इसको देखेंगे, एक एक क्वेश्चन सभी।
ओके, सभी लोग विधिवत सूत्र याद करना और जिनसे लग पाए क्वेश्चन वो लोग लगा लेना, और जो ना लग पाए वो हमें कमेंट बॉक्स में बताना कि सर ये ये क्वेश्चन, आप क्वेश्चन पर बताना कि कौन सा क्वेश्चन है। वो क्वेश्चन जो है हम देख लेंगे, पेज नंबर शायद लिखा हो ना लिखा हो तो बोल देना क्वेश्चन टाइप करके, और इससे हम देख लेंगे, और जो नहीं लगेगा उसको हम लगवाएंगे, ठीक है। और एक एक क्वेश्चन आपका जवाब मिलेगा। बस इतने क्वेश्चन लगा लोगे आपको हंड्रेड परसेंट पेपर में यही क्वेश्चन आएंगे। और एक वीडियो केवल बनेगा लंबा सा, जिसमें ये सभी न्यूमेरिकल लगाए जाएंगे। बाकी सब जो है आप लोग नेक्स्ट लेसन को पढ़ेंगे, वो लेसन होगा वो आपको आगे बताया जाएगा। धन्यवाद।